तो आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं जो अपडेटेड PT 365 आया है उसके Economy पार्ट से। तो पहला इसके अंदर जो पार्ट है वो Growth, Development और Poverty Alleviation से रिलेटेड टॉपिक रहेंगे इसके अंदर। सो इसमें पहला टॉपिक है Mahila Samman Savings Certificate. तो अभी ये रिसेंट जो हमारा बजट आया है 23-24, उसके अंदर अनाउंस किया गया था Mahila Samman Savings Certificate. तो ये एक स्मॉल सेविंग स्कीम है और इसको इस बजट में स्टार्ट किया गया था, इसलिए ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो यहाँ पे आप इसके बारे में डिटेल देख सकते हो। तो ये एक one time small saving scheme है that will be available for the period of two years from April 2023 to March 2025। तो अभी बजट अनाउंस हुआ था तो वहाँ से स्टार्ट हुआ है और आगे आने वाले दो सालों तक अप टिल मार्च 2025 इस स्कीम के अंदर एनरोल कराया जा सकता है। बेसिक एम इस स्मॉल सेविंग स्कीम का ये है कि हम फीमेल एम्पावरमेंट करें थ्रू फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस। और इसमें एलिजिबल कौन कौन है, तो वुमेन और कोई गर्ल चिल्ड्रन है वो इसके अंदर एलिजिबल होंगी, ठीक है। और इसमें जो डिपॉजिट लिमिट रखा गया वो मैक्सिमम टू लाख रुपी का रखा गया और ये जो टाइम पीरियड है इसका ये टू इयर्स के लिए रहेगा, राइट। और अगर कोई प्री मेच्योर विड्रॉवल करता है तो वो अलाउड होगा इसके अंदर और इस पर इंटरेस्ट रेट जो वो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का मिलेगा। तो गोइंग बाय द स्टैंडर्ड्स अच्छे अच्छे एफ डीज़ के अंदर भी इतना हमें जो है इंटरेस्ट रेट नहीं मिलता, तो इसलिए एक ल्यूक्रेटिव स्कीम है ये जिसके अंदर वुमेन है वो अपना पैसा जमा करा सकते हैं, ठीक है। सो ये Mahila Samman Savings Certificate है। अब बात करते हैं ये ओवरऑल स्मॉल सेविंग स्कीम्स का इम्पोर्टेंस क्या है। तो एक तो ये सेफ्टी नेट प्रोवाइड कराती है वल्नरेबल सेक्शन को, जिसमें मोस्टली जो सीनियर सिटीजन विडोज होते हैं या डिसेबल्ड इंडिविजुअल्स होते हैं, इनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है क्योंकि इनके लिए एक सिक्योर्ड सोर्स ऑफ इनकम बन जाता है ये। अब गवर्नमेंट के लिए ये इंपॉर्टेंट क्यों है, बिकॉज गवर्नमेंट को इससे रिसोर्स मिल जाते हैं for mobilisation, for spending, right. तो इनफैक्ट सेंटर का जो ट्वेंटी परसेंट बोरोइंग रिक्वायरमेंट है वो इन स्मॉल सेविंग स्कीम्स के थ्रू ही फुलफिल होता है, तो ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट, इसमें से कुछ पैसा जो है वो आगे स्टेट्स को भी ट्रांसफ़र किया जाता है। तो the transfer to states is around seventy five percent of the net small saving collection, जो कि स्टेट्स को ट्रांसफ़र किया जाता है from the centre as a part of their loan, right. तो ये याद रखना। अब इंडिया में कौन कौन सी और स्मॉल सेविंग स्कीम चल रही है ये भी हमें पता होना चाहिए। तो आपने कई बार पोस्ट ऑफिस डिपॉजिट के बारे में सुना होगा। तो पोस्ट ऑफिस के अंदर जो सेविंग अकाउंट रहते हैं, उनके अंदर जो आर डीज रहते हैं, ये सब स्मॉल सेविंग के स्कीम्स के एग्जाम्पल है। इसके अलावा कुछ सेविंग सर्टिफिकेट्स मिलते हैं, जैसे नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट हो गया, किसान विकास पत्र हो गया। इसके अलावा गवर्नमेंट ने टाइम टू टाइम कुछ और छोटी छोटी सोशल सिक्योरिटी स्कीम जो है वो रन करती रहती हैं। जैसे आपको पता होगा सुकन्या समृद्धि योजना है, तो इसमें जो गर्ल चाइल्ड है उसके लिए इसके अंदर आप जो है फंड डोनेट कर सकते हो until she attains the age of 18, ठीक है। तब तक आप इसमें पैसा डाल सकते हो और जब एक बार उसकी एज हो जाती है उतनी तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग या तो वो अपनी हायर एजुकेशन के लिए या फिर मैरिज के लिए उस पैसे को इस्तेमाल कर सकती है, राइट। तो सुकन्या समृद्धि योजना भी देख लेना, ये भी इंपॉर्टेंट है। जो जो लोग ई पी एफ ओ वगैरह का पेपर देख रहे हैं ना, वो तो डेफिनेटली इन सब स्कीम्स को देख लेना, ठीक है। इसके अलावा पब्लिक प्रोविडेंट फंड भी है जो कि इन स्मॉल सेविंग स्कीम्स के अंडर आती है। ओवरऑल बात करें तो ये जो स्मॉल सेविंग स्कीम का जो पैसा आता है उसको रखने के लिए हम लोगों ने एक नेशनल स्मॉल सेविंग फंड जो है उससे बनाया है, जो कि गवर्नमेंट जो है डायरेक्टली एडमिनिस्टर करती है। और ये जो नेशनल स्मॉल सेविंग फंड था ये एस्टेब्लिश किया गया था in 1999 and this was establish within the public account of India. तो आपको पता है पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया हमारे पास सेपरेट अकाउंट है apart from the consolidated fund of India and the contingency fund of India. आपको कंटिजेंसी पता है इमरजेंसी पर्पसेस के लिए फंड बनाया गया, और जो हमारा कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है उसमें जो जितना भी टैक्सेस से जो रेवेन्यू आता है वो उसके अंदर जाता है, और फिर स्पेंडिंग के लिए जो भी पैसा चाहिए होता है गवर्नमेंट को वो उसी में से निकाला जाता है, राइट। तो जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है उसमें से पैसा निकालने के लिए पार्लियामेंट से अप्रूवल लेना पड़ता है, राइट। बट ये जो स्मॉल सेविंग का पैसा है ये पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया में जाता है और यहाँ पे ये पूरा एग्जीक्यूटिव एक्शन के अंडर वर्क करता है, राइट। यहाँ पे बार बार पार्लियामेंट से परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है बिकॉज वो फिजिबल है नहीं इसके अंदर, क्योंकि टाइम टू टाइम किसी ना किसी को इसमें से पैसा निकालना होगा तो उसके लिए फिजिबल नहीं है कि हम लोग बार बार बजट पास कराते फिरें। तो इसलिए पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया को पूरी तरीके से एग्जीक्यूटिव एक्शन के थ्रू मैनेज किया जाता है। और ये याद रखना आर्टिकल 283 जो है उसका सब क्लॉज 1 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का वो बात करता है इसके बारे में, राइट। तो ये चीज़ याद रखना about the national small saving fund. तो आगे चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे, which is national rural livelihood mission. तो थोड़ा सा न्यूज़ में था इसलिए उन्होंने डाल दिया, वैसे बहुत पुराना मिशन हो गया। तो बस इतना ही इसमें याद रखना। मिनिस्ट्री ने इसे अभी एक एग्रीमेंट साइन किया है मीशो के साथ, जो कि एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है। तो ये जो मीशो है ये हेल्प करेगा marketing of product made by the S H Gs under the Deendayal Antyodaya national rural livelihood mission. तो इसलिए ये वाला जो पार्ट है ये न्यूज़ में है। अब आपको पता है जो दीनदयाल अंत्योदय योजना है ये पुरानी एक स्कीम चली आ रही थी जिसको बार बार रीब्रांड किया गया था, ठीक है। सो ये इनिशियली ये जो नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन है this was launch in 2011 by restructuring another scheme. उस स्कीम का क्या नाम था? स्वर्ण जयंती ग्रामीण स्वरोजगार योजना। ये स्कीम पहले से रन हो रहा था, इसको रीब्रांड करके नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन नाम से लॉन्च किया गया। फिर मोदी गवर्नमेंट के अंदर इन 2015 इसका नाम के आगे दीनदयाल अंत्योदय योजना जोड़ दिया गया, ठीक है। तो इस तरीके से इसका रीब्रांडिंग हुआ है। अब इसके अंदर नोडल मिनिस्ट्री है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट, जो इस, इस डे NRLM है इसको इम्प्लीमेंट करेगी। अब ये जो डे NRLM है इसका फोर कंपोनेंट है, बट लार्जली अगर मैं बात करूँ तो इसके अंदर जो रूरल पॉपुलेशन है या जो रूरल वुमेन है, पुअर वुमेन, उनको एस एच जीज़ में बनाना है, एस एच जीज़ में उनको कंस्टिट्यूट करना है, जिससे कि उनका जो सोशल मोबिलाइजेशन है वो हो सके, फाइनेंशियल इंक्लूजन बढ़े, क्रेडिट की तरफ एक्सेसिबिलिटी बढ़े, सस्टेनेबल लाइवलीहुड जनरेट हो और करस्पॉन्डिंगली सोशल Development हो। तो यही फोर पिलर्स है। तो याद रखना एस एच जीज जो है इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। एस एच जी आप जानते हो सेल्फ हेल्प ग्रुप होता है। तो एम ये है इसके अंदर कि हम एलिवेट करें poverty and reach out to around ten crore poor household by the way of mobilizing rural women into community institution such as S H Gs. तो यही मेन फोकस है कि जो रूरल वुमेन है, स्पेशली द पुअर वुमेन, उनको हम एस एच जीज के अंदर कॉन्स्टिट्यूट करें, राइट। अब इसके अंदर फिर कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए गवर्नमेंट की तरफ से सपोर्ट मिलेगा, टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन के लिए सपोर्ट मिलेगा, last mile delivery of public services, innovation etcetera. और अभी हम लोगों ने जो मीशो का इंटीग्रेशन देखा इन लोगों के साथ, वो सब इसी के ही एग्जाम्पल हैं, राइट। ये जो ब्रॉड फ्रेमवर्क है इसके अंदर। तो इतना ही है इसमें याद रखने लायक, इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ये। आगे चलते हैं, कुछ Key Terms देख लेते हैं related to the growth and development part. तो इसमें पहला एक रिपोर्ट था, survival of the richest, the India story report. ये जो रिपोर्ट है ये ऑक्सफैम ने निकाली है। तो जनरली आप जब भी इनइक्वालिटी से रिलेटेड कुछ भी देखोगे तो आपके दिमाग में ऑक्सफैम रिपोर्ट ही नाम सबसे पहले आएगा। तो यहाँ पे आप आई थिंक लॉजिकल रीजनिंग से भी फिगर आउट कर सकते थे कि ऑक्सफैम ही निकालेगा, ठीक है। तो इनकी रिपोर्ट में ये बोला गया कि इंडिया का जो रिचेस्ट वन परसेंट है वो ओन करता है forty percent of India total wealth, ठीक है। तो एक बहुत ही स्टार्क नंबर दिया और ऐसे ही नंबर हमारे मेंस वगैरह में काम आ सकते हैं, तो इसलिए यही याद रखना। इसके अलावा रिपोर्ट में ये भी बताया गया कि जीएसटी और जो फ्यूल टैक्सेस हैं वो रिग्रेसिव हैं, और आपको पता है जितने भी इनडायरेक्ट टैक्सेस होते हैं वो जनरली रिग्रेसिव होते हैं क्योंकि वो सब पर बराबर लगते हैं, वो ये नहीं देखते कि वो कोई रिच है या कोई पुअर है, तो उसका जो बर्डन है वो ज़्यादा पुअर के ऊपर पड़ता है, इसीलिए इसे रिग्रेसिव बोला जाता है इनडायरेक्ट टैक्सेस को, ठीक है। अब ये जो रिपोर्ट निकालने के लिए इन्होंने एक इंडेक्स का इस्तेमाल किया था, जो आप जानते हो गिनी कोफिशिएंट है। तो गिनी कोफिशिएंट जानने से पहले एक कर्व हमें पता होना चाहिए, ये है लॉरेंस कर्व। तो लॉरेंस कर्व बेसिकली प्लॉट करता है the size of the population, यहाँ पे परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन है और यहाँ पे जो पोर्शन है इनकम का, राइट, उसको हम एक्स और वाई एक्सेस पे कॉरस्पॉन्डिंगली प्लॉट करते हैं। और जब हम इन दोनों के बीच में 45 डिग्री की एक लाइन बनाते हैं, ठीक है, स्ट्रेट लाइन 45 डिग्री की, तो इसे हम लाइन ऑफ इक्वालिटी कहते हैं। यानी अगर लेट्स से यहाँ पर टेन परसेंट पॉपुलेशन थी तो उनके पास टेन परसेंट वेल्थ है, यानी हर इंडिविजुअल के पास इक्वल वेल्थ है, इसका ये मतलब होता है 45 डिग्री लाइन का। तो अगर ये स्ट्रेट लाइन है तो इसका मतलब वो कंट्री में परफेक्ट इक्वालिटी है, और अगर ये लाइन जैसे जैसे कर्व करती जाती है टुवर्ड्स द डाउन साइड, ठीक है, ये कर्व करके ये यहाँ पे बी वाले पार्ट पे पहुँच गई है। तो हम इसे जनरली सिनेरियो यही देखते हैं कि जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती है इनकम नहीं बढ़ती, फिर एक पॉइंट ऐसा आता है जहाँ पे जो इनकम है वो बहुत तेज़ी से राइज करती है with with a small rise in the population, right. तो ये बताता है कि बहुत कम पॉपुलेशन के पास बहुत ज़्यादा पैसा है। तो इसी से हमें गिनी कोफिशिएंट निकलता है। तो गिनी कोफिशिएंट का फॉर्मूला क्या होता है, it is A upon A plus B. तो ए जो है वो ये वाला पार्ट है और बी जो है वो ये वाला पार्ट है। तो अगर ए पार्ट ज़ीरो है, मतलब एकदम परफेक्ट लाइन ऑफ इक्वालिटी के ऊपर बराबर हम आ जाते हैं, तो ए ज़ीरो हो जाता है उस केस में। तो ज़ीरो रिप्रेजेंट परफेक्ट इक्वालिटी। और अगर लेट्स से ये बिल्कुल नीचे हो जाता है, ये वाला जो लाइन है ये बिल्कुल नीचे आके इसके बराबर चिपक जाता है, तो हम देखते हैं कि ए और प्लस बी जो है वो बराबर हो जाता है। उस केस में इसकी वैल्यू जो है वन आती है और ये परफेक्ट इनइक्वालिटी का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो ये याद रखना, लॉरेंस कर्व, लॉरेंस कर्व से हमें ये गिनी कोफिशिएंट जो है निकलता है। गिनी कोफिशिएंट का formula A upon A plus B होता है, ज़ीरो परफेक्ट इक्वालिटी और वन जो है परफेक्ट इनइक्वालिटी को रिप्रेजेंट करता है। तो इतना ही था इसमें जाने लायक, आगे चलते हैं। नेक्स्ट इज प्रज्वला चैलेंज। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल Development ने लॉन्च किया था, जिसमें आइडियाज सॉल्यूशन जो है इनवाइट किए थे from people so that they can transform the rural economy, right. तो ये लॉन्च किया गया अगेन दीनदयाल अंत्योदय योजना के अंडर, जो NRLM है उसी के अंदर इसको लॉन्च किया गया। और इस आइडियाज़ के बेसिस पे हम लोग मोबिलाइज करेंगे rural poor household into the SHGs, right. तो याद रखना Prajwala challenge ministry of rural development जो है उसको टेक केयर कर रही है और ये जो N R L M N R L M जो मिशन है उसी के अंडर आ रहा है, ठीक है। तो इतना था इसमें जान लें। आगे चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, विच इज़ Fiscal Policy. तो इसमें आप देख सकते हो State Finances है। तो आरबीआई ने अभी रिपोर्ट एक रिलीज़ किया है title state finances a study of budget of 22-23। तो इसका थीम था capital formation in India and the role of the states, right. So in fact हम लोगों ने एक पहले भी रिपोर्ट देखी थी, सब नेशनल बैंक्रप्सी का नाम से एक रिपोर्ट थी, जिसमें ये बोला गया था कि स्टेट जो है बहुत ज़्यादा फिजिकल डेफिसिट बढ़ा रहे हैं और उसमें अलग अलग पॉइंट्स थे, जैसे कि ओल्ड पेंशन स्कीम को वापस चालू करना। तो वो सब थीम हम लोगों ने इससे पहले वाली जो आरबीआई रिपोर्ट थी उसमें देखा था। अब ये स्पेसिफिकली बजट के बारे में बात कर रही है लार्जली, ठीक है। तो इस रिपोर्ट की फाइंडिंग्स क्या थी ये पता होना चाहिए। तो यहाँ पे बोला गया जो एग्रीगेट रेवेन्यू रिसीट्स हैं of the state government and the UTs were 14.9% of the GDP.
और इसमें से 55% जो है टैक्सेस से आ रहे हैं। तो याद रखना 50% से ज़्यादा शेयर है स्टेट्स की जो रेवेन्यू है, रेवेन्यू रिसीप्ट, उनके अंदर 50% से ज़्यादा टैक्स से इनकम आ रही है। नेक्स्ट जो एग्रीगेट एक्सपेंडिचर है वो 18.5% है जीडीपी का, और जिसमें से 83% जो है वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के तौर पे जा रहा है। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर आपको पता है जो रोज़मर्रा में जो खर्चा होता है, which is recurring in nature, कि वो हर साल खर्चा होगा, जैसे सैलरीज के ऊपर खर्चा होगा या एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस हो गए, इन सब के ऊपर जो खर्चा होता है उसे हम रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की तरह गिनते हैं। और ये जनरली बहुत ज़्यादा होना ये दिखाता है कि स्टेट जो है कैपिटल फॉर्मेशन नहीं कर रहे या लॉन्ग टर्म एसेट बिल्ड नहीं कर रहे, जो कि लॉन्ग टर्म में थोड़ा सा हानिकारक हो सकता है, बिकॉज रेवेन्यू एक्सपेंडिचर से कोई कैपिटल क्रिएशन नहीं होता, इससे कोई जॉब क्रिएशन नहीं होता है। तो हमें चाहिए क्या कि हम कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है उसे बढ़ाएँ। तो अभी ये शेयर याद रखना, एटीन, एटी थ्री परसेंट जो है वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में है और कैपिटल एक्सपेंडिचर केवल 17% है। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है उसे बढ़ाने की ज़रूरत है, तो ये पता होना चाहिए। इसके अलावा इस रिपोर्ट में ये बताया गया कि जो स्टेट का जो फिजिकल हेल्थ है वो इम्प्रूव हो रहा है after the COVID nineteen lockdown, right. तो यहाँ पे जो स्टेट का जो ग्रॉस फिजिकल डेफिसिट है उसके ऊपर रिपोर्ट आया कि ये जो है रिड्यूस हो रहा है टाइम ऑन टाइम। इसके अलावा जो स्टेट का जो डेट है which is budgeted to ease in the year 22-23, तो ये 31.1% है इन द ईयर 2021, और ये रिड्यूस करना है हमें बाय 23 के एंड के अंदर हमें इसे 20% तक रिड्यूस करना है। तो ये एफ आर बी एम का रिपोर्ट था, जो रिव्यू कमेटी आपको पता है एन के सिंह जो रिव्यू कमेटी बैठी थी, तो इसने बोला था कि स्टेट्स के लिए जो डेट टू जीडीपी रेशियो है वो 20% होना चाहिए, राइट। तो कोई मेरे को बता सकता है सेंटर के लिए क्या रिकमेंडेशन था, सेंटर का कितना होना चाहिए debt to GDP ratio? Anybody?
Forty percent, not sure.
Correct है, 40% है, 40 है मैडम।
Sixty. हाँ, स्टेट के लिए, स्टेट के लिए कितना था?
स्टेट का 20 है, ये यहाँ पे लिखा ना, स्टेट के लिए recommended 20 by the F R B M review committee, और जो सेंटर है उसके लिए 40% होना था, ठीक है। तो ये नंबर याद रखना, हम लोगों ने पीटी में भी देखा है ये वाला नंबर, राइट। इसके अलावा higher budget, budgeted capital outlay है फ्रॉम स्टेट्स इन 22-23, राइट। उसके रीजंस आपको पता ही है कि एक सेंटर ने ना स्पेशल असिस्टेंस स्कीम चालू किया था, तो ये यहाँ पे लिखा हुआ भी है, scheme for special assistance to state for capital investment. तो इसमें 1 लाख करोड़ जो है इंटरेस्ट फ्री लोन जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा फॉर द 50 ईयर्स। तो आप समझ ही सकते हो सिर्फ कैपिटल इन्वेस्टमेंट के लिए प्रोवाइड किया जा रहा है, तो इसलिए लॉन्ग टर्म में जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो बढ़ेगा, ठीक है। और इंटरेस्ट फ्री लोन प्रोवाइड किया गया। इसके अलावा जो रिफॉर्म लिंक्ड बोरोइंग स्पेस है वो बढ़ा दिया गया। तो हम लोगों ने कई बार डिस्कस किया भी था कि जैसे पावर सेक्टर रिफॉर्म्स हो गए, one nation one ration card एक स्कीम था, ठीक है, उसको इम्प्लीमेंट किया है। इसके अलावा म्यूनसिपल म्यूनसिपैलिटी रिफॉर्म्स अगर किए हैं तो ये सारे जो पॉइंट्स थे इनके ऊपर अगर उन्होंने रिफॉर्म किया तो फिर सेंटर ने उनकी जो बोरोइंग लिमिट है वो बढ़ा दिया, ठीक है, जो उनका फिजिकल डेफिसिट जो होना चाहिए वो बढ़ा दिया, ठीक है। इसके अलावा वेज एंड मीन्स एडवांसेस का जो लिमिट है वो स्टेट गवर्नमेंट्स के लिए रिड्यूस कर दिया गया। बाकी ये जो पॉइंट है inclusion of off budget borrowing in the state debt position, ये हम लोगों ने जो पीटी डिस्कस किया था तब डिस्कस किया था, तो आई होप ये पता ही होगा। तो ये चीज़ याद रखना। जनरली आपको पता होना चाहिए दो तीन टर्म्स। तो प्राइमरी डेफिसिट एक टर्म होता है, तो कोई बता सकता है प्राइमरी डेफिसिट क्या होता है?
हाँ मैम, ये सेंटर ने जो पहले इंटरेस्ट लोन्स के लिए इंटरेस्ट जो पे करती है ना प्रीवियस गवर्नमेंट्स, वो हटा के ये प्राइमरी डेफिसिट कैलकुलेट किया जाता है।
करेक्ट। तो ये याद रखना जो बोरोइंग्स है उसमें से हम लोग इंटरेस्ट जो है उसको हटा देते हैं तो हमारे पास प्राइमरी डेफिसिट आ जाता है। बाकी फिजिकल डेफिसिट आपको पता ही है। और यहाँ पे आप ट्रेंड लाइन देख सकते हो, तो ट्रेंड एज सच मतलब कहीं पे भी हमें ऐसा नहीं दिखता कि कहीं पे स्टेडी राइज हो रहा है, कहीं पे स्टेडी डिक्रीज हो रहा है, तो ये ऊपर नीचे होता रहता है। और ये आई थिंक सभी को पता है कि इस टाइप का क्वेश्चन आता है जहाँ पे स्टेडी और कंसिस्टेंट ऐसे पॉइंट लिखे हैं तो वो जनरली गलत होते हैं स्टेटमेंट, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए। आगे चलते हैं, नेक्स्ट Government Securities.
ठीक है, तो आरबीआई ने इशू किया है अभी draft norms for lending and borrowing of Government Securities. तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? इन्वेस्टर्स का participation Government Securities lending market में बढ़ाना है और साथ ही साथ जितने भी Government Securities आइडल पड़े हैं इन्वेस्टर्स का उनको यूटिलाइज करना है। की हाईलाइट्स क्या है ड्राफ्ट नॉर्म्स के? तो एलिजिबिलिटी देखते हैं कि ऐसे G-Secs जो सेंटर ने इशू किए हैं वो वो ही बस लेंडिंग एंड ट्रेडिंग के लिए एलिजिबल होंगे, और G-Secs जो सेंटर एंड स्टेट्स ने जो इशू किया है वो इसमें ट्रेजरी बिल इंक्लूडेड है, ये यूज किए जा सकते हैं एज कोलैटरल अंडर जीएसएल। और इसमें याद रखना है कि G-Sec जो लेंडिंग एंड ट्रेडिंग मार्केट में जो यूज हो रहे हैं उसमें ट्रेजरी बिल नहीं आएंगे, लेकिन कोलैटरल यूज किए जा सकते हैं। एलिजिबल पार्टिसिपेंट्स कौन है? तो ऐसे एंटिटीज जो या तो अप्रूव्ड हो आरबीआई से या फिर जो रेपो रेट ट्रांजैक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं। टेन्योर है तो minimum one day and maximum of 90 days.
नेक्स्ट है securities borrowed under a GSL transaction shall be eligible for SLR for borrower. तो इसमें ध्यान रखना है कि जो बोरोवर हैं वो ही बस एसएलआर कोटा में यूज कर सकते हैं जो, अ, जीएसएल ट्रांजैक्शन से जो सिक्योरिटीज मिली है उन्हें, और नॉट, अ, लेंडर के लिए ये एप्लीकेबल नहीं है। जी सेक्स क्या है? तो हमें पता है एक ट्रेडेबल इंस्ट्रूमेंट होता है जो सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट इशू करती है, और ये जो गवर्नमेंट की डेट ऑब्लिगेशन है उसको एक्नॉलेज करने के लिए होता है। ठीक है, जी सेक्स हम डिफरेंट टाइप्स के देखते हैं। तो एक होता है, अ, डेटेड जी सेक्स, एक कैश मैनेजमेंट बिल भी होता है और नॉर्मल जो ट्रेजरी बिल्स होते हैं। तो शॉर्ट टर्म वाले उसे ट्रेजरी बिल कहा जाता है जिनकी मैच्योरिटी लेस देन 1 ईयर है, और फिर ऐसे भी जी सेक्स होते हैं जो लॉन्ग टर्म होते हैं जिसे गवर्नमेंट बॉन्ड या फिर डेटेड सिक्योरिटीज कहा जाता है, जिनकी मैच्योरिटी 1 साल से ज्यादा होती है। सेंट्रल गवर्नमेंट है वो ट्रेजरी बिल और डेटेड सिक्योरिटीज दोनों ही इशू करती है। स्टेट गवर्नमेंट सिर्फ डेटेड सिक्योरिटीज इशू करती है जिसे स्टेट डेवलपमेंट लोन्स भी कहा जाता है। G secs carry practically no risk of default, क्योंकि, अ, गवर्नमेंट Banking होती है ऐसे बॉन्ड्स पे, और इसलिए इसे risk free gilt edge instruments कहा जाता है। मतलब कभी भी अगर कोई डिफॉल्ट नहीं हो सकता आपके इंटरेस्ट पेमेंट में, क्योंकि ऑब्वियसली गवर्नमेंट है तो गवर्नमेंट आपको पैसे दे ही देगी। अदर जी सेक्स में, अ, कैश मैनेजमेंट बिल और, अ, डेटेड जी सेक्स हम देखते हैं। तो सीएमबी है वो, अ, 2010 में इंट्रोड्यूस किया था, जो कि टेम्परेरी मिसमैच जो है गवर्नमेंट की उसे, अ, अ, कैश फ्लो की उसे रेगुलेट या फिर उसे फुलफिल करने के लिए लाया गया था। CMBs have generic character of treasury bill, लेकिन मैच्योरिटी डेट्स होती है 91 डेज, जो कि हम ट्रेजरी बिल में देखते हैं 91 डेज, 192 और 364 डेज का होता है। तो इसमें सिर्फ 92 डेज या उससे कम का। तो यही डिफरेंस है कैश मैनेजमेंट बिल और फिर इसमें, क्योंकि हमने यहाँ पहले देखा कि जो टेम्परेरी मिसमैच है उसको पूरा करने के लिए लेकर आ रही है, तो इसलिए ये सीएमबी का ये है। डेटेड जी सेक्स है वो एक फिक्स्ड या फ्लोटिंग कूपन रेट होती है इन सिक्योरिटीज की। फिक्स्ड रेट या फ्लोटिंग कूपन रेट क्या हुआ, तो फिक्स्ड रेट मतलब मैच्योरिटी डेट तक आपको फिक्स इंटरेस्ट रेट मिलेगा, और फ्लोटिंग कूपन रेट मतलब टाइम टू टाइम या इधर 6 मंथ और अ ईयर ऐसे में फिर से रेट डिसाइड करेंगे, तो ये फ्लोटिंग कूपन रेट हुआ। ये जनरली, अ, डेटेड सिक्योरिटीज इनका, अ, टर्म लंबा होता है, 5 साल से 40 साल तक, तो ये डेटेड जी सेक्स होती है।
नेक्स्ट है Fuel Tax Rate. तो centre state, centre and some states have been in conflict over petrol and diesel, diesel prices. तो अभी हमें पता है कि throughout the country petrol और डीजल के प्राइसेस काफ़ी हाई चल रहे थे, तो इसलिए ये काफ़ी न्यूज़ में रहा है। तो पेट्रोल और डीजल की प्राइसिंग इंडिया में कैसे होती है? तो public sector oil marketing companies जो है वो रिवाइज करती है, अ, retail prices on daily basis. और ये किस पे बेस्ड होता है? तो ये जो ग्लोबल लेवल पे क्रूड ऑयल का जो प्राइस है उस पे बेस्ड है। आप कभी पेट्रोल पंप पे गए हो तो वहाँ डेली रेट मेंशन होता है, तो ये डेली ही रिवाइज होता है। Price charge to dealers includes base price set by OMC and freight price. तो हम देखते हैं कि सबसे पहले ऑयल मार्केटिंग कंपनीज है, उसके बाद डीलर्स है, फिर कंज्यूमर्स है। तो कंज्यूमर तक आने से पहले डीलर्स जो ऑयल मार्केटिंग कंपनी से, अ, ऑयल खरीद रहे हैं उनकी प्राइसिंग, तो वो ओएमसी जो बेस प्राइस सेट कर रहे हैं वो और फ्रेट प्राइस, उनके अकॉर्डिंग उनको प्राइस पे करना पड़ता है। फिर वो कंज्यूमर को बेचते हैं, उसके ऊपर, अ, जितने भी टैक्सेस है, स्टेट टैक्स, सेंटर टैक्स, ये सारे अप्लाई होते हैं। उसके बाद तो कंज्यूमर तक आते आते ऑयल के रेट्स काफी बढ़ जाते हैं। तो इसमें स्टेट अप्लाई करता है एड वलोरम वैट और sales tax on the base price, freight charges, excise duty and dealer commission on petrol and diesel. तो सारे ही सप्लाई चेन के जितने भी पॉइंट्स हैं सब पे ही ये टैक्स ऐड होता है। तो कंज्यूमर तक आता, आते हुए ये काफी, अ, प्राइस राइज हो जाता है। तो यही एक टसल था कि सेंट्रल, अ, गवर्नमेंट ने एक्साइज ड्यूटी पे तो इसने कम कर दिया था रेट, लेकिन स्टेट्स अपने एंड पे टैक्सेस कम नहीं कर रहे थे, जिसके वजह से एक्साइज ड्यूटी के कम होने पे भी कोई, अ, प्राइस डिफरेंस आ नहीं रहा था। तो इस पे ही ये टसल चल रही थी। प्राइस जो भी पेट्रोल और डीजल की प्राइस है उससे जो टैक्स मिल रहा है सेंटर और स्टेट्स को, वो का, काफी मेजर पोर्शन होता है सेंट्रल के टैक्सेस में। सेंट्रल गवर्नमेंट एक्साइज ड्यूटी लेवाई करती है, वो हमें पता है एक्साइज ड्यूटी वो प्रोडक्शन के टाइम कोई भी चीज मैन्युफैक्चर होती है उस टाइम पे लगाया जाता है, और, अ, स्टेट टैक्स अपने सेल्स टैक्स, वैट ये लगाती है। एक्साइज ड्यूटी जो सेंटर की टैक्स है वो यूनिफॉर्म है अक्रॉस द कंट्री, लेकिन स्टेट अपने लेवल पे अलग-अलग सेल्स टैक्स या वैट, वैट लगाती है, जिस, जिसकी वजह से थ्रू आउट द कंट्री अलग-अलग स्टेट में ये रेट्स वैरी करते हैं। तो एक्साइज ड्यूटी का दो कंपोनेंट होता है, एक बेसिक एक्साइज ड्यूटी और उस पे सेस और सरचार्ज। जो भी, अ, सेंटर को एक्साइज ड्यूटी मिल रही है और फिर उस पर सेस और सरचार्ज, तो उसमें से सिर्फ जो एक्साइज ड्यूटी है वो ही डिवॉल्व कर रही है स्टेट को, और सेस और सरचार्ज का अमाउंट बहुत ज़्यादा होता है जो कि डिवॉल्व नहीं होता है स्टेट्स को। Excise duty and VAT on fuel constitute an important source of, तो ये ट्वेंटी, बजट ट्वेंटी से ट्वेंटी वन का एस्टिमेट दिया गया है कि जो भी स्टेट सेंटर जितने भी टैक्स रेवेन्यू है उनका 18.4% वो एक्साइज ड्यूटी से आता है, और पेट्रोलियम एंड अल्कोहल पे जो टैक्स रेवेन्यू है उसका 25 टू 35% स्टेट का वो पेट्रोलियम और अल्कोहल से आ रहा है। तो यही है एड वलरम टैक्स। ये है tax tax based on assessed value of an item. तो रियल एस्टेट या पर्सनल प्रॉपर्टी की जो भी वैल्यू है उस पर असेस की जाती है टैक्स। उस प्रॉपर्टी की वैल्यू पे जो भी असेस किया जा रहा है वो है एड वलरम टैक्स।
आगे चलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट पे। तो next is banking, asset quality, restructuring and monetary policy. तो इसमें पहला टॉपिक है Microfinance Sector. तो अभी एक जॉइंट रिपोर्ट था प्राइस वाटर हाउस कूपर, जो कि एक ऑडिट एजेंसी है और जो association of micro finance institution है, उन्होंने एक, एक रिपोर्ट निकाला है जिसमें हाईलाइट किया है the role of micro finance institution in India's growth story. अब ये जो माइक्रो फाइनेंस का जो सेक्टर है यह प्रोमिनेंस में आया था because of work of Nobel laureate Muhammad Yunus. तो ये बांग्लादेश के एक इकोनॉमिस्ट थे जिन्होंने ये माइक्रो फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशन वाला जो सिस्टम है चालू किया था बांग्लादेश के अंदर थ्रू द ग्रामीण बैंक, और 1976 में इन्होंने शुरू किया था और उसके बाद इसको अक्रॉस द वर्ल्ड जो है सभी लोगों ने अडॉप्ट किया और इंडिया भी इसी डायरेक्शन में वर्क कर रहा है, राइट। तो माइक्रो फाइनेंस आपको पता ही है एक फॉर्म ऑफ फाइनेंशियल सर्विस है जहाँ पे छोटे लोन दिए जाते हैं जनरली जो पुअर या लो इनकम हाउस होल्ड है उनको, ठीक है। तो अगर माइक्रो फाइनेंस का सिनेरियो हम इंडिया के अंदर देखें तो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन जो Microfinance Sector है उसमें सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन जो है हमारे बैंक्स का है, राइट। तो याद रखना शेड्यूल कमर्शियल बैंक का इसमें नंबर वन रैंकिंग है, फोर्टी वन परसेंट नियरली ये जो है कंट्रीब्यूट करते हैं in the market share of micro finance sector. Next आते हैं जो एन बी एफ सी जो कि माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का ही स्पेसिफिकली काम करती है। तो आपने कई बार गाँव के अंदर जाओगे तो आप इस टाइप की छोटी छोटी जो फाइनेंशियल एजेंसी है, माइक्रो फाइनेंस एजेंसी, जो दस दस बारह बारह या बीस बीस हज़ार के लोन जो है छोटे छोटे ऐसे लोन्स प्रोवाइड करती है, राइट। तो स्पेसिफिकली ये लोन देने की सर्विस करती है और इसीलिए ये एन बी एफ सी बनती है। इसके अलावा फिर जो थर्ड शेयर जो है वो स्मॉल फाइनेंस बैंक्स का आता है। तो ये लार्जली हमारा जो मार्केट शेयर है related to micro finance sector पता होना चाहिए आपको। अब ये जो मॉडल है माइक्रो फाइनेंस का, ये इंडिविजुअल बेसिस पे भी दिया जाता है, बट जनरली प्रेफरेंस रहती है कि एक ग्रुप में दिया जाए। तो ग्रुप में आप जानते हो एक तो एसएचजी होता है, सेल्फ हेल्प ग्रुप, और दूसरा होता है जॉइंट लेंडिंग ग्रुप। तो दोनों के बीच में डिफरेंस पता होना चाहिए। जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है वहाँ पे मेन फोकस सेविंग जनरेशन करने पे होता है, बट जो जॉइंट लेंडिंग ग्रुप होता है यहाँ पे ग्रेटर फोकस जो होता है क्रेडिट जनरेशन के ऊपर होता है। और जनरली जो सेल्फ हेल्प ग्रुप होता है इसका जो एवरेज साइज़ है वो टेन टू ट्वेंटी मेम्बर्स का होता है, लेकिन जो जॉइंट लेंडिंग ग्रुप है इसका जो साइज़ है ये थ्री टू टेन मेम्बर्स होता है, राइट। और फिर एनपीए की बात करें तो नॉन परफॉर्मिंग एसेट के आपने प्रिंसिपल और जो इंटरेस्ट है वो नहीं पे किया नाइन्टी डेज़ तक, वो एनपीए बन जाता है। तो एनपीए का जो परसेंटेज है वो एसएचजीज में ज़्यादा है, but as compare to that जो जॉइंट लेंडिंग ग्रुप्स हैं इसके अंदर जो एनपीए है वो लेस देन वन परसेंट है। तो इसलिए जो एनबीएफसी रिलेटेड है माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन से, वो कोशिश करते हैं कि वो ये जो जॉइंट लेंडिंग मॉडल है इसके अंदर इन्वेस्ट करें, राइट, या ऐसे लोगों को पैसा दें जो कि जॉइंट लेंडिंग के अंदर काम कर रहे हैं, ग्रुप्स के अंदर, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए। अब रेगुलेटरी फ्रेमवर्क की बात करते हैं तो आपको एक कमेटी पता होनी चाहिए सबसे पहले, वो है मालेगाम कमेटी। तो मालेगाम कमेटी ने स्पेसिफिकली ये चीज़ बोला था कि आरबीआई को एक इंट्रोड्यूस करना चाहिए comprehensive regulatory framework for the NBFC MFIs, मतलब माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन। तो याद रखना मालेगाम कमेटी जो आरबीआई का सुपरविजन है वो बताता है ओवर these MFIs, right. इसके अलावा आरबीआई ने रिकग्नाइज़ किया है एक साधन नाम से एक प्लेटफॉर्म। तो साधन जो है ये एक एसोसिएशन है impact financial institutions as self regulatory organisation for MFI. तो ये बेसिकली एक सेल्फ रेगुलेटरी एजेंसी की तरह वर्क करेगा under the purview of RBI, जो कि मैनेज करेगा ये जितने भी फाइनेंस माइक्रो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हैं इनको। तो ब्रॉड जो रेगुलेटरी जो चीज़ें हैं वो बताने का जो काम है वो इस बॉडी का रहेगा। सो याद रखना साधन जो है ये माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड एक सेल्फ रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशन रहेगा। इसके अलावा जो लिस्टिंग होती है अगर किसी माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन कंपनी की, तो वो सेबी के अंडर होती है। जनरली ये जो एम एफ आईज होते हैं पहले ये माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन की तरह रजिस्टर होते हैं, बट धीरे धीरे जैसे जैसे इनको Banking का एक्सपीरियंस होने लग जाता है तो ये फिर बैंक के लाइसेंस के लिए भी अप्लाई कर देते हैं, right. By the time they are listed तो वो ऑलरेडी बैंक्स बन चुके होते हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं, गवर्नमेंट ने और क्या इनिशिएटिव लिया है माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन को स्ट्रेंथन करने के लिए। तो नेक्स्ट हमारे पास है इसके अंदर India micro finance equity fund, इसको मैनेज करता है सिडबी, और इसके थ्रू जो एम एफ आईज़ हैं इनको फाइनेंसिंग प्रोवाइड की जाती है, रीफाइनेंसिंग बेसिकली। इसके अलावा मुद्रा है हमारे पास, Mudra is micro unit development finance agency. तो ये जो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना है उसके अंदर जो लोन प्रोवाइड कराने का काम है वो ये करता है।
इसके अलावा हमारे पास एक ई शक्ति प्रोजेक्ट है जिसके अंदर हम मैप करते हैं एग्जिस्टिंग एस एच जीज़ को और उनके जो रिलेटेड फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन है, तो ये एक डेटाबेस के ऊपर वेबसाइट के ऊपर रहता है, ठीक है। तो याद रखना ई शक्ति प्रोजेक्ट के बारे में। तो this is all you need to know about it. आगे चलते हैं। Next is Insolvency and Bankruptcy Code. तो ये आपने कई बार सुन रखा होगा इसके बारे में, बट एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो आपको पता है ये 2016 में गवर्नमेंट लेके आई थी। एम ये था कि हमारा जो इंडिया का, इंडिया के अंदर जो इंसॉल्वेंसी से रिलेटेड या जो बैंक्रप्सी से रिलेटेड जो फ्रेमवर्क है उसको और इजी बनाया जाए, फास्टर बनाया जाए और मार्केट बेस्ड बनाया जाए, ताकि जो भी कॉरपोरेट पर्सन है, पार्टनरशिप फर्म है या कोई इंडिविजुअल है उसकी इंसॉल्वेंसी हमें एड्रेस करनी है वो इसके थ्रू टाइम बाउंड मैनर में हो सके, राइट। तो बिज़नेस बंद करना और बिज़नेस खोलना तो आपको पता ही है वो अलग प्रोसेस है, बट बिज़नेस बंद करना एक आसान प्रोसेस होना चाहिए, राइट। तो इस IBC के चार पिलर्स हैं। तो ये पिलर्स हैं इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल। तो इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल बेसिकली एक ऐसा पर्सन होता है जो कि किसी भी कंपनी जो कि IBC के अंडर आती है या उसको ले जाया जाता है अंडर द IBC, तो उसका जो इंसॉल्वेंसी से रिलेटेड जो भी काम है वो ये इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल देखता है। और इसको ट्रेनिंग देने का जो काम होता है वो इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल एजेंसी, तो उसका काम यही है कि ऐसे ह्यूमन रिसोर्सेज को हायर करना, ट्रेन करना, ताकि वो इंसॉल्वेंसी के जो प्रोसीडिंग है उसको कैरी आउट कर सके, राइट। तो ये फर्स्ट पिलर है इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स। सेकेंड पिलर है इंफॉर्मेशन यूटिलिटी। तो यहाँ पे सारा का सारा डाटा रहेगा अबाउट द लेंडर और उसकी क्या लेंडिंग टर्म्स थी, और ये पूरा का पूरा एक इलेक्ट्रॉनिक डेटाबेस के अंदर रहेगा। तो ये है इंफॉर्मेशन यूटिलिटी, इसका सेकंड कंपोनेंट। फिर थर्ड है Insolvency and Bankruptcy Board of India. तो ये बेसिकली रेगुलेट करता है functioning of insolvency professional, insolvency professional agency और इंफॉर्मेशन यूटिलिटी, जो इससे पहले हम लोगों ने दो पिलर्स देखे, उसको मैनेज करने का, रेगुलेट करने का काम जो है वो इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी बोर्ड के अंडर आता है, राइट। इसके अलावा जो जो लास्ट और जो फोर्थ इसके अंदर पिलर है वो है एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी का। तो यहाँ पे हमारे पास दो बॉडी रहती हैं, एनसीएलटी और डीआरटी। दोनों में डिफरेंस पता होना चाहिए। एनसीएलटी कंपनीज का जो इंसॉल्वेंसी आता है उसके लिए एनसीएलटी के अंदर मैटर जाता है, और कोई अगर इंडिविजुअल के खिलाफ इंसॉल्वेंसी का मैटर आया है तो डीआरटी के अंदर आएगा, यानी डेट रिकवरी ट्राइब्यूनल, राइट। अब अगर दोनों के डिसीजन से आपको कोई असहमति है या आप अपील करना चाहते हो तो that appeal will lie to the NCLAT, which is the National Company Law Appellate Tribunal. तो ये आपको पता होना चाहिए कंपनीज एक्ट 2013 का, उसके अंडर ही ये दोनों बॉडीज जो है बनाई गई हैं, ठीक है, कंपनी एक्ट 2013।
तो आगे जाने से पहले एक थोड़ा सा बेसिक सा कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। जनरली ये भी कॉमनली कंफ्यूज वर्ड्स के टर्म्स में ही आता है। तो इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी कई बार इंटरचेंजेबली यूज़ कर लेते हैं लेमन लैंग्वेज में, लेकिन इनका टेक्निकल डिफरेंस होता है। इंसॉल्वेंसी का मतलब ऐसी सिचुएशन जहाँ पे कोई कंपनी है जो इंडिविजुअल है अपने ऊपर जो डेट है उसको रिपे नहीं कर पा रहा है, राइट। तो ये सिचुएशन को हम इंसॉल्वेंट बोलेंगे। लेकिन बैंक्रप्सी जो है वो एक लीगल टर्म है, इसका मतलब लीगल प्रोसीडिंग चालू हो चुकी है ऐसी कंपनी के ऊपर जो कि अपना आउटस्टैंडिंग डेट या ऑब्लिगेशन फुलफिल नहीं कर पा रहा है। कोर्ट फाइनली घोषित कर सकता है किसी को बैंकरप्ट कि अब वो ऐसी सिचुएशन में नहीं है कि वो अपना लोन जो है वो रिपे कर सकता है। तो डिफरेंस है, इंसॉल्वेंसी एक जनरल टर्म है फाइनेंसेस से रिलेटेड, और बैंक्रप्सी जो है ये एक लीगल टर्म है, ठीक है। तो ये डिफरेंस पता होना चाहिए। आगे चलते हैं, IBC के अंदर देखते हैं कैसे डेट का रेजोल्यूशन होता है। तो इसके अंदर आप तीन पैकेजेस देख सकते हो या तीन मैकेनिज्म देख सकते हो जिसके थ्रू जो इंसॉल्वेंसी का रेजोल्यूशन है वो होता है। पहला है corporate insolvency resolution process CIRP। तो ये जो कॉर्पोरेट, ये जो बड़ी कंपनीज होती हैं उनके लिए ये जो प्रोसेस है इसको स्टार्ट किया जाता है। तो यहाँ पे जो क्रेडिटर इन कंट्रोल मॉडल का ये एग्जाम्पल है, यानी जितने भी बैंक्स है या फिर एनबीएफसी है जिन्होंने किसी कंपनी को लोन दिया हुआ था वो साथ में आते हैं और उसे जो भी डेटर होता है कॉर्पोरेट डेटर उसको IBC के अंडर लेकर जाते हैं। तो यहाँ पे जो फाइनेंशियल क्रेडिटर, ऑपरेशनल क्रेडिटर या जो कॉर्पोरेट एप्लीकेंट है उस कॉर्पोरेट डेटर के, वो ले जा सकते हैं उसको इन द IBC, और वहाँ पे तभी ले जा सकते हैं जब कंपनी का जो साइज़ है वन करोड़ से ऊपर हो, राइट। तो ये डिफ़ॉल्ट का साइज़ वन करोड़ से ऊपर है तब वो कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्रोसेस के अंडर आएगा। और यहाँ पे पूरा का पूरा जो इंसॉल्वेंसी है उसको वाइंड अप करना है within a period of one eighty days and to a maximum limit of two seventy days. तो 180 दिन में कर देना, अगर ज़रूरत पड़ती है तो उसको एक्सटेंड किया जा सकता है by 270 days, right. Next चलते हैं प्री पैकेज इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन। तो ये जो है एमएसएमईज के लिए लागू होता है, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। यहाँ पे डेटर इन पोजीशन मॉडल रहता है। तो यहाँ पे स्विस चैलेंज एक ऑफर किया जाता है। तो स्विस चैलेंज में बेसिकली कंपनी जो है वो सामने से आके प्रपोजल देती है कि हम इस तरीके से जो है इसका डेट का जो है वो इंसॉल्वेंसी का जो रेजोल्यूशन कर सकते हैं, ठीक है। सो स्विस चैलेंज एक कॉमन टर्म है, हमारे इकोनॉमिक सर्वे में भी इसको इस्तेमाल किया गया था, तो पता होना चाहिए। तो ये चीज़ याद रखना। आगे चलते हैं। तो यहाँ पे जो इंसॉल्वेंसी की जो पूरी प्रोसीडिंग है ये one eighty one twenty days के अंदर कंप्लीट हो जानी चाहिए, ठीक है। तो याद रखना वन ट्वेंटी डेज़ में ये कंप्लीट हो जानी चाहिए। और फिर लास्टली है fast track corporate corporate insolvency resolution process. तो ये जनरली जो स्मॉल कंपनीज है, स्टार्टअप्स हैं, उनके लिए ये जो है प्रोसीडिंग जो है चलाई जाती है, प्रोवाइडेड उनका जो साइज़ है ये बिलो वन करोड़ होना चाहिए, राइट। मतलब जो एसेट वैल्यू है वो वन करोड़ से लेस होगी तो वो एफ I R P के अंडर आएगी। और यहाँ पे जितना भी रेजोल्यूशन है इंसॉल्वेंसी का वो नाइन्टी डेज़ के अंदर कंप्लीट करना है, ठीक। तो ये याद रखना, तीनों के अंदर साइज़ कंपनी का डिफरेंस है, टाइम पीरियड का डिफरेंस है, राइट। तो ये था IBC के बारे में। आगे चलते हैं। अभी मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स ने कुछ चेंजेस प्रपोज किए हैं। तो जनरल से पॉइंट्स है टेक्नोलॉजी के अंदर एक एक ई प्लेटफॉर्म बनाना है to handle the multiple processes of IBC। तो जनरल सा पॉइंट इसमें कुछ खास नहीं है। नेक्स्ट इसके अंदर एडमिशन ऑफ CIRP applications. तो इसके अंदर जो फाइनेंशियल क्रेडिटर्स हैं वो असरटेन करेंगे डिफ़ॉल्ट और the dispute occurrence at the information utilities before filing such an application under the adjudicating authority, right. तो पहले उन्हें जो इन्फॉर्मेशन यूटिलिटी है वहाँ से असरटेन करना पड़ेगा कि ये सर्टेन पर्सन के पास कितना आउटस्टैंडिंग लोन है, फिर वो ये प्रोसीडिंग लेके आ सकते हैं। Next, streamlining of insolvency resolution process. तो इसमें एक ख़ास बात यह है कि ये जो रियल एस्टेट का जो केसेस हैं इसके अंदर लिमिट कर दिया है कि कब आप जो है रियल एस्टेट के केसेस को ला सकते हो यहाँ पे। तो डिफ़ॉल्ट प्रोजेक्ट्स ओनली, यानी स्पेसिफिक जो प्रोजेक्ट है, जैसे कई बार क्या होता है, सुपराटेक का एग्जाम्पल ले लो कि वो एक बिल्डर है और बहुत सारे प्रोजेक्ट वो रन कर रहा है, तो कोई क्रेडिटर जो है वो उनको तभी या सिर्फ एक प्रोजेक्ट के केस के अंदर ला सकता है इस IBC के अंदर, राइट। तो प्रोजेक्ट स्पेसिफिक रहेगा, ठीक है। तो ये याद रखना, रियल एस्टेट में प्रोजेक्ट अगर डिफ़ॉल्ट हो जाता है तो वहाँ पे अप्लाई होगा। और जो अपॉइंटमेंट ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर है इस केस के अंदर वो अलाउ कर सकते हैं कि रिवर्स जो है CIRP हो सके, कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्रोसेस। तो ये रिवर्स CIRP क्या होता है, यहाँ पे प्रमोटर जो है वो इन्फ्यूज़ कर सकता है fund in the stall project for resolution, मतलब अपने ही प्रोजेक्ट के अंदर पैसा डाल सकता है। तो ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट, लिक्विडेशन प्रोसेस। तो यहाँ पे एक दो टर्म इस्तेमाल करी गई है, लिक्विडेशन और डिसोल्यूशन। तो किसी को डिफरेंस पता है, what is the difference between liquidation and dissolution? चलो कोई बात नहीं। तो ये याद रखना, जो लिक्विडेशन है वहाँ पे हम बोलते हैं कि ये जो कंपनी है या ये इंडस्ट्री जो है ये दिवालिया हो गया और इसका सामान बेचो। जैसे पुरानी मूवीज़ में आपने देखा था कि पूरा घर बिक जाता था, बोली लगती थी। तो ये लिक्विडेशन होता है कि कोई अपना जो है डेट ऑब्लिगेशन फुलफिल नहीं कर पा रहा है तो उसके एसेट को हम बेचना चालू कर देते हैं, ठीक है, एक एक करके। लेकिन डिसोल्यूशन में हम लोग कंपनी बंद कर देते हैं, राइट। तो बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं कि उसके ऊपर जो देनदारी है वो नहीं चुका पा रहा है तो वहाँ पे भी बंद कर सकते हैं, या उसकी जो यूटिलिटी है वो ख़त्म हो गई है, या उसके जो डायरेक्टर्स हैं वो रिटायर होना चाहते हैं और कंपनी बंद करना चाहते हैं, तो इसको डिसोल्यूशन बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिक्विडेशन प्रोसेस में रिकास्ट कर सकते हैं liquidation process to enable the committee of creditors to request the adjudicating authority for direct liquid dissolution if the liquidation is not feasible. मतलब अगर उसको बेच नहीं सकते, लिक्विडेट नहीं कर सकते, तो डायरेक्टली कंपनी बंद कर दो ताकि उसको फिर वो राइट ऑफ कर पाएँ अपने अकाउंट्स में से।
तो आई होप क्लियर हो गया होगा IBC वाला पार्ट। ठीक है, आगे चलते हैं। Next is loan loss provision LLPs। तो अभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक फ्लोट किया डिस्कशन पेपर कि अब बैंक्स को मूव करना चाहिए towards expected loss based approach और expected credit loss regime for provisioning. तो प्रोविजनिंग आपको टर्म पता है, हम लोगों ने कई बार डिस्कस किया है। ये एक कॉमन अकाउंटिंग प्रैक्टिस होती है जहाँ पे कंपनी जो है वो कुछ अपना जो पार्ट है एसेट का वो सेट असाइड करके रखते हैं फॉर पॉसिबल लॉसेस। ठीक है, उनको एंटिसिपेट करते हैं कि कोई लॉसेस होने वाला है तो पैसा जो है उसको टेक केयर करने के लिए साइड में रखा जाता है। सो इन चीज़ बैंक भी करते हैं, जब बैंक को लगता है कि उसका कोई लोन जो है वो एनपीए बन गया है तो वहाँ पे वो कुछ पैसा जो है सेट असाइड रखते हैं उसको कवर अप करने के लिए, राइट। तो इसे प्रोविजनिंग बोलते हैं। नेक्स्ट एक टर्म और पता होना चाहिए, प्रोसाइक्लिक। तो प्रोसाइक्लिक का मतलब है जब Economy ऊपर जा रही है तो मार्केट और रिलेटेड जो भी कंपनीज है वो सब भी ऊपर जाएंगी, ठीक है। या अगर मार्केट नीचे जा रहा है तो कंपनीज भी नीचे जाती हैं, ठीक है। तो ये प्रोसाइक्लिक अप्रोच होती है कि कंपनीज का जो आउटपुट है वो Economy के आउटपुट आउटपुट के साथ कॉरस्पॉन्ड कर रहा है, राइट। सो ये प्रोसाइक्लिक होता है। काउंटर साइक्लिक इसका जस्ट उल्टा होता है कि अगर लेट्स से Economy ख़राब कर रही है, कोई कंपनी अच्छा करे तो हम इसे काउंटर साइक्लिक बोल सकते हैं। या लेट्स से Economy जो है वो रिसेशन में चल रही है तो गवर्नमेंट क्या होती है, पैसा इन्फ्यूज़ करती है मार्केट में, तो इसे हम काउंटर साइक्लिक जो एक पॉलिसी है वो बोल सकते हैं। तो ये पता होना चाहिए। तो ये जो Loan-Loss Provisions है इसके अंदर बैंक्स को कुछ पैसा सेट असाइड रखना पड़ता था, जो उनका जो एसेट है, जो कि लोन जनरली उनके एसेट होते थे, जो कि एनपीएस बन जाते थे उनके लिए, राइट। तो अभी तक ये जो पूरा प्रोसेस है ये एनपीए होने के बाद फिर रखा जा रहा था, राइट। तो ये कंडीशन जो थी जनरली प्रो साइक्लिक कंडीशन थी कि जब एनपीए बन रहा है तब जो बैंक्स है वो उस पैसे को सेट असाइड रख रहे हैं एज प्रोविजनिंग। तो ये फिनोमेना ट्रेडिशनली चल रहा था या ये प्रोसेस जो है ट्रेडिशनली चल रहा था, और अब जो है आरबीआई इसको कह रहा है कि हमें मूव ऑन करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो इनफैक्ट ये एक स्टैंडर्ड के अंदर आता है, अकाउंटिंग रेफरेंस स्टैंडर्ड है जो कि इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड IAS 39, इसके अंडर जो है प्रो साइक्लिक प्रूडेंशियल रिजीम जो है को फॉलो किया जा रहा था कि जैसे ही एनपीए आया तो प्रोविजन रखना चालू कर दिया। लेकिन 2014 के अंदर ये जो इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है 39, इसको सुपरसीड कर लिया IFRS which is the international financial reporting standard ने। तो ये चीज़ पता होना चाहिए। और इसके अंदर एक्सपेक्टेड लॉस बेस्ड अप्रोच रखा गया। अब ये जो एक्सपेक्टेड लॉस बेस्ड अप्रोच है ये काउंटर साइक्लिक या एक डायनामिक फॉरवर्ड लुकिंग फ्रेमवर्क है जिसके अंदर हम जब Economy अच्छा परफॉर्म कर रही होती है तब हम कुछ पैसा जो है पहले से ही प्रोविजनिंग में रख लेते हैं, राइट, ताकि जब ख़राब टाइम आता है, Economy ख़राब करती है, या Economy ख़राब हो रही होती है, तब बैंक्स जो है उनको प्रेशर ना पड़े उनके पास कि वो प्रोविजनिंग के लिए अमाउंट सेट असाइड करें उस टाइम पे। तो ऐसे में उनके जो नंबर्स है, ये जो बैलेंस शीट है वो स्मूथ रहेगी इसके अंदर। अब उन्हें जब Economy अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही, जब उनकी इनकम अच्छी नहीं होगी, तब उन्हें ज़्यादा बड़ा प्रोविज़न रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो this is how it is going to work. और ये जो international financial standard reporting standard है, ये बेसिकली I F S R S है, international financial reporting standard foundation. इसके दो स्टैंडर्ड्स हैं, उनमें से एक ये स्टैंडर्ड हम लोग अब अपनाने जा रहे हैं, या एक डिस्कशन पेपर जो आरबीआई ने फ्लोट किया है। तो ये याद रखना about this expected loss approach, ठीक है। अब इसकी तरफ मूव ऑन करने की कोशिश करें। सो इतना ही था इसमें, ठीक है। सो ये चीज़ और देख लेना, इसके बेनिफिट्स क्या हैं। तो पहला, एनहेंस करेगा बैंक की सॉल्वेंसी कि लेट्स से ऐसी कोई सिचुएशन हो जाती है जहाँ पे बैंक रन हो जाता है या बैंक के ऊपर बहुत ज़्यादा जो लाइबिलिटीज़ है उनको फुलफिल करने के लिए ज़रूरत आ पड़ती है, तो उस केस में बैंक जो सॉल्वेंट रहेगा क्योंकि उसके पास पहले से प्रोविज़न अमाउंट है। इंक्रीज़ करेगा बैंक का रेजिलियंस, क्रेडिट वर्दीनेस बढ़ाएगा उनकी, और जो ग्लोबल रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है उसके साथ अलाइन करेगा। सो ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट कंसर्न की बात करें तो हाई इम्पैक्ट है of increase provision on the bank capital, right. कि अब आप पैसा जो है काफ़ी सारा सेट असाइड करके रख रहे हो, जबकि आप शायद उसके कोरस्पॉन्डिंग उतना एन पी ए हो ही ना, राइट। तो प्रोविजनिंग में हम कुछ पैसा सेट असाइड कर देते हैं जो कि हम आगे लोन पे नहीं दे रहे हैं, तो इसलिए ये ऐसा एक फंड है जिसके ऊपर बैंक पैसा नहीं कमा रहे हैं, तो इसका इम्पैक्ट हो सकता है बैंक के ओवरऑल बैलेंस शीट के ऊपर। नेक्स्ट, अभी तक ये जो फिनोमेना है ये या ये जो मैकेनिज्म है ये लार्ज स्केल पे अभी तक टेस्ट नहीं हुआ है, बहुत लिमिटेड कंट्रीज़ में इसको टेस्ट किया गया है और रिसर्च बेसिस पे ही चल रहा है। नेक्स्ट, बिजनेस साइकिल के जो Development होते हैं, ये जो अपस्विंग या डाउन टर्न या बूम और बस्ट का जो साइकिल है उसको कई बार डिटेक्ट कर पाना बहुत मुश्किल होता है, या जब तक हम डिटेक्ट करते हैं तब तक वो बॉटम आउट हो चुका होता है। तो ये कुछ कंसर्न है जिन्हें एड्रेस करने की ज़रूरत है इसमें, राइट। तो इतना ही था इसके अंदर। आगे चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, which is securitization of stressed asset framework. तो आरबीआई ने अभी फ्लोट किया एक और discussion paper on securitization of asset stressed asset framework. तो सिक्योरिटाइजेशन का मतलब है कि हम कुछ जो लोन्स है उसको पूल कर रहे हैं और फिर उनको सेल कर रहे हैं to a special purpose entity, और फिर आगे ये जो स्पेशल पर्पस एंटिटी है ये इन सिक्योरिटीज़ को आगे इन्वेस्टमेंट के लिए डाल सकती है, राइट। तो ये पता होना चाहिए। सिक्योरिटाइजेशन के मतलब आप उसे पैकेज कर पैक कर रहे हो और फिर उन्हें आगे जो इन्वेस्टर्स को है बेच रहे हो, राइट। तो दिस इज़ सिक्योरिटाइजेशन. और अगर आपने जो ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस था 2008 का उसके बारे में पढ़ा हो तो उसके पीछे ये सिक्योरिटाइजेशन का एक रीज़न था कि वहाँ पे जो बैंक्स थे यूएस के अंदर वो बहुत घटिया घटिया होम लोन्स के जो बॉन्ड्स थे उनको सिक्योरिटाइज करके आगे आगे बेचे जा रहे थे। तो उन्होंने एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स एक सिस्टम बना लिया था जिनमें उसे पता ही नहीं था कि एग्जैक्टली जिन बॉन्ड्स के अंदर पैसे लगाए जा रहा है वो कितने घटिया हैं। तो सिक्योरिटाइजेशन भी एक ऐसा ही तरीका है जहाँ पे आपके पास एक बहुत घटिया माल है, उसको आप बहुत अच्छी पैकेजिंग करके आगे लोगों को चिपका रहे हो बेचने के लिए, ठीक है। तो लेमैन लैंग्वेज में इसको ऐसा बोल सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो इसके अंदर हम एक स्पेशल पर्पस व्हीकल बनाते हैं जो कि कोई कंपनी हो सकता है, ट्रस्ट हो सकता है या कोई और एंटिटी हो सकता है, जिसका काम स्पेसिफिकली सिक्योरिटाइजेशन का जो काम है उसको देखना होता है। तो सिक्योरिटाइजेशन में हम जो क्रेडिट रिस्क है किसी भी एसेट के अंदर उसे रीपैकेज करते हैं इनटू ट्रेडेबल सिक्योरिटीज़, और इसके अंदर बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के रिस्क प्रोफाइल हो सकते हैं। तो जैसे मैंने हाउसिंग बॉन्ड का बताया, तो उसमें अब कुछ हाउसिंग बॉन्ड्स थे उनकी ट्रिपल ए रेटिंग थी, लेकिन कुछ ऐसे भी बॉन्ड्स थे जिनकी रेटिंग सी या डी, ऐसी घटिया घटिया रेटिंग्स वाले भी जो बॉन्ड्स थे उनको पैकेज कर देते हैं, ठीक है। इनफैक्ट ई टी एफ अगर आपने सुना होगा, भारत ई टी एफ, राइट। तो भारत ई टी एफ क्या था कि इंडिया के कुछ जो पी एस यूज़ हैं उनका एक बास्केट बना के उनका या फिर एक ग्रुप बना के हम लोग सिक्योरिटीज़ को बेच रहे थे। तो जनरली क्या होता है कि जो घटिया पी एस यूज़ होते हैं उसमें कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहता, तो अब गवर्नमेंट को पैसा उस कंपनी के अंदर भी चाहिए, तो वो क्या करते हैं, वो जो घटिया पी एस यू है उसको किसी अच्छे P S U like B P C L हो गया, इसके साथ जोड़कर फिर आगे इन्वेस्टर्स को बेच देते हैं। तो इन्वेस्टर को लगता है हाँ कुछ अच्छा भी मिल रहा है और कुछ घटिया भी मिल रहा है, तो एवरेज आउट हो जाता है, राइट। सो यही सिक्योरिटाइजेशन का भी कॉन्सेप्ट है। तो ये सिक्योरिटाइजेशन में हम लोग बेसिकली करते क्या है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हम लोग जिसने वो एसेट को ओरिजिनेट किया, जैसे सपोज बैंक ने कोई एसेट दिया है या एसेट क्रिएट किया है, अब बैंक का एसेट आपको पता है उसका जो लोन होता है वो उसका एसेट होता है। अब उसका लोन जो है वो स्ट्रेस्ड एसेट भी हो सकता है, यानी एनपीए हुआ भी हो सकता है, और एक स्टैंडर्ड एसेट होता है जिसका अभी नॉन परफॉर्मिंग एसेट ही है, मतलब नॉन परफॉर्मिंग एसेट नहीं बना है, ठीक है, एटी नाइन डेज़ के नाइन्टी डेज़ के अंडर अंडर ही है वो, राइट। तो दो फॉर्म हो सकते हैं। तो यहाँ पे जो बैंक है वो क्लब करेगा अपने ऐसे बहुत सारे जो लोन्स हैं उनको, उनके जो बॉन्ड पेपर्स हैं उनको, और फिर क्लब करके एसपीवी को दे देगा। अब एसपीवी जो है उसके ऊपर जितना भी लीगल राइट है उस लोन से रिकवर करने का, वो सारा जो राइट है वो एसपीवी के बाद रहेगा। एसपीवी आगे जो है इस इन बॉन्ड्स को कैपिटल मार्केट के जो इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए खोल देगा, फिर वो आकर इसमें पैसा लगा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से सिक्योरिटाइजेशन वर्क करता है। और याद रखना ये जो securitization of stress asset framework जो है ये एनेबल करता है securitization of NPA through the special purpose route on the lines of securitization of standard asset, right. तो स्ट्रेस एसेट के केस में हम लोग बात करें कि वो भी हम लोग इस स्पेशल पर्पस रूट के थ्रू हम लोग राउट कर सकते हैं ऐसे सब स्टैंडर्ड एसेट्स हैं या जो स्ट्रेस्ड एसेट है उनको। करंटली इंडिया के अंदर हमारा जो सिक्योरिटाइजेशन ऑफ स्टैंडर्ड एसेट है ये अलाउड है under through the SPE route, special purpose route in the accordance with the Basel guideline. तो याद रखना अभी हमारा सिर्फ स्टैंडर्ड एसेट के लिए ये चीज़ अलाउड है, स्ट्रेस्ड एसेट के लिए यह चीज़ अलाउड नहीं है, यानी ऐसा लोन जो कि एनपीए हो गया अभी तक उसके लिए अलाउड नहीं है, राइट। बाकी अगर सिक्योरिटाइजेशन करना है स्ट्रेस एसेट का तो वो ए आर सीज कंपनी कर सकती है। ए आर सी आपको पता है एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी, जो कि घटिया जो ऐसे लोन्स है, एन पी ए जो है वो बैंक से उठा के उनकी बैलेंस शीट क्लियर कर देता है और फिर जो रिकवरी करने का जो लीगल वगैरह काम है वो सारा ए आर सी के पास चला जाता है। और ए आर सी आपको पता होना चाहिए, ए आर सी जो है ये सराफेसी एक्ट के अंदर बनी है, ये 2002 का एक्ट है, राइट। सराफेसी के अंदर क्लियरली बोला गया है अगर कोई पर्सन है जो कि डिफ़ॉल्ट हो गया है, अगर उसने बैंक से कोई लोन लिया और उसको रिपे नहीं कर पाया तो वो डिफ़ॉल्ट हो गया, तो ऐसी सिचुएशन में ये जो सराफेसी एक्ट के अंदर बैंक उस एंटिटी के जितने भी एसेट्स है उसको सीज कर सकता है without even requiring the consent of a civil court, और सिविल कोर्ट उसमें कोई इंक्रोचमेंट नहीं कर सकता है या स्टे वगैरह कुछ नहीं लगा सकता है, ठीक है। सो ये पता होना चाहिए सराफेसी के बारे में, और इसी के अंडर ए आर सी बनी है। आगे चलते हैं। तो under this securitization of stress asset framework जो एन पी ए ओरिजिनेटर होगा वो सेल करेगा देम टू द एस पी ई और by issuing securitization note. So S P E in return they will provide a servicing entity, they will appoint a servicing entity जो कि मैनेज करेगा ये पूरा स्ट्रेस एसेट और एक फ़ी के बदले ये पूरा स्ट्रक्चर जो है वर्क करेगा जिससे कि रिकवरी जो है एन पी एस की ये इंसेंटिवाइज हो, राइट। तो ये चीज़ याद रखना, इसके अंदर इतना ही था। हाँ, इसमें एक चीज़ और याद रखना, इन्वेस्टर जो बाय करते हैं ऐसे securitization notes they are paid based on the recovery, right. क्योंकि आपने लेट्स से किसी ने इन सिक्योरिटाइजेशन नोट्स को या बॉन्ड्स को खरीदा तो उसको पैसा कैसे मिलेगा वो भी तो हमें पता होना चाहिए। तो यहाँ पे उनको जैसे जैसे रिकवरी होगी उस स्ट्रेस्ड एसेट से और उससे पे जो पैसा निकलेगा वो प्रोवाइड किया जाएगा टू द इन्वेस्टर्स, राइट। तो ये याद रखना, ये वाटरफॉल पेमेंट मैकेनिज्म के अंडर दिया जाएगा। इसके अंदर जो हायर टीयर्ड इन्वेस्टर्स है उनको पहले उनका पैसा दिया जाएगा then the lower tiered investors, ठीक है। तो इन बॉन्ड्स के अंदर भी टीयर्स रहेंगे, उसके हिसाब से पैसा मिलेगा, राइट। तो ये चीज़ इसमें याद रखना। आगे चलते हैं। तो नेक्स्ट इसमें है आरबीआई रिलेटेड कुछ डेवलपमेंट्स देख लेते हैं। पहला है climate risk and sustainable finance. तो ये बेसिकली आरबीआई ने एक और डिस्कशन पेपर रिलीज़ किया है इसी सेम नाम से, climate risk and sustainable financing, highlighted the climate related risk जो कि इम्पैक्ट कर सकते हैं हमारे फाइनेंशियल सेक्टर को। तो इसमें से फिजिकल रिस्क हैं बहुत सारे कि हीट वेव्स या फ्लड या जो क्लाइमेट रिलेटेड एक्टिविटीज़ की वजह से क्या नुकसान हो सकता है। नेक्स्ट है ट्रांजिशन रिस्क, कि हम जैसे जैसे एडजस्टमेंट कर रहे हैं टुवर्ड्स ए लो कार्बन Economy, उससे क्या हमारे रिस्क हो सकता है, राइट। तो ये कुछ इश्यूज़ है जो कि इसमें आइडेंटिफाई किए गए। तो इतना ही है हमारे लिए जानने लायक। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है पेमेंट एग्रीगेटर्स। तो आपको पता ही है हम लोगों ने जो PT 365 economy का था उसमें भी डिस्कस किया था।
इनफैक्ट वहाँ पे हम लोगों ने अकाउंट एग्रीगेटर डिस्कस किया था, यहाँ पे पेमेंट एग्रीगेटर की बात हो रहा है। तो आरबीआई ने इंट्रोड्यूस किया है payment aggregator framework in 2020 for regulating the payment aggregator and the payment gateways under eligible entry entities which are eligible to apply for the authorization under Payment Settlement System Act 2007। तो आपको पता है इंडिया में अगर किसी को भी सेटलमेंट का काम करना है तो उसे payment and settlement system act के अंदर अपने आप को रजिस्टर कराना पड़ेगा। तो अगेन ये जो पेमेंट एग्रीगेटर जो है और जो पेमेंट गेटवेज हैं, इन सबको अपने आप को इस एक्ट के अंदर रजिस्टर कराना पड़ा है, राइट। तो इससे रिलेटेड ये जो फ्रेमवर्क है इन लोगों ने इंट्रोड्यूस कराया है, तो ये हमें पता होना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट इज उत्कर्ष 2.0। तो ये रिजर्व बैंक का एक मीडियम टर्म स्ट्रैटेजी फ्रेमवर्क है for the period 2023 to 2025। तो इसमें पहला जो फेज़ था वो 2022 के अंदर ओवर हो चुका है, राइट, जो उसने 2019 से 2022 में कवर किया था। तो उत्कर्ष 2.0 के अंदर आरबीआई जो है performance related issue, strengthening the trust of citizens and institution in RBI, basic basic चीज़ है, मतलब जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है उस चीज़ पे ध्यान दिया जाएगा, राइट। तो अब आप समझ सकते हो Banking से रिलेटेड फ्रेमवर्क पे ध्यान दिया जाएगा, तो आप इजीली फिगर आउट कर सकते हो क्या क्या पॉइंट्स आने चाहिए। तो इसको हम डिस्कस नहीं करेंगे और आगे चलते हैं। नेक्स्ट इज फ्रॉड रजिस्ट्री। तो आरबीआई एक लिस्ट के ऊपर या एक रजिस्ट्री के ऊपर वर्क करा है जिसके अंदर ब्लैकलिस्ट किया जाएगा perpetrators of online fraud and prevent the use of banking system to stash digitally defrauded amounts, ठीक है। तो ऐसे लोग जो ऑनलाइन फ्रॉड कर रहे हैं और फिर उस फ्रॉड को किसी और Banking सिस्टम का इस्तेमाल करके उसे डिजिटली किसी और फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो ऐसे के लिए हम लोग एक फ्रॉड रजिस्ट्री बना रहे हैं। तो इसमें क्या क्या चीज़ें डिटेल होंगी तो ये पता होना चाहिए। तो इसमें हम आईपी एड्रेसेस कलेक्ट करेंगे, ईमेल आईडीज़ कलेक्ट करेंगे, मोबाइल नंबर्स, ये जो भी चीज़ें यूज़ की गई है for committing an online fraud वो सब हम इकट्ठा करेंगे। तो इसके थ्रू हम लोग जितने भी इनसे लिंक्ड अकाउंट्स वगैरह है उन सबको ब्लैकलिस्ट कर देंगे। तो इस तरीके से हम लोग इंश्योर करेंगे कि ये जो फ्रॉड्स करते हैं ऑनलाइन लोग, ये Banking सिस्टम के अंदर इन्हें ट्रेस करके रोका जा सके। तो ये एक बहुत नोवल स्टेप है ऑनलाइन फ्रॉड को रोकने का, ठीक है। आगे चलते हैं। Next is first loan default guarantee. तो in absence of clarity from the RBI, ये जो बैंक्स और जो एनबीएफसी है, they have almost paused tie-ups with fintechs, digital lending apps under the FLDG structure. तो एफएलडीजी जो है एक लेंडिंग मॉडल है जो जहाँ पे एक क्रेडिट रिस्क शेयरिंग एग्रीमेंट होता है between a fintech and a regulated entity. तो रेगुलेटेड एंटिटी लार्जली बैंक्स होते हैं या एनबीएफसी होते हैं जो कि किसी रेगुलेटेड एंटिटी के अंडर आते हैं, जैसे कि आरबीआई हो गया या फिर आईआरडीए हो गया, तो इन सब के अंडर आते हैं। तो अभी कोई क्लैरिटी नहीं है, इसलिए बहुत सारे बैंक्स जो है जो कि रेगुलेटेड एंटिटीज़ हैं उन लोगों ने अपना जो टाइप था इन स्टार्टअप्स के साथ या फिनटेक्स के साथ उसे पॉज कर दिया, राइट। तो ये First loan default guarantee, इसके अंडर बेसिकली ये होता है एक थर्ड पार्टी गारंटी करती है to compensate upon a certain percentage of default in a loan portfolio of the regulated entity, right. कि अगर फिनटेक की वजह से कुछ इशू हो जाता है, डिफ़ॉल्ट कर जाता है, तो उसके बिहाफ पे कोई थर्ड एंटिटी जो है वो रिपे करेगी जो रेगुलेटेड एंटिटी है उसको, राइट। सो ये चीज़ पता होनी चाहिए इसके बारे में। और राइट, सो इतना ही था इसके अंदर। लास्ट टॉपिक देख लेते हैं आज का, payment system and financial markets.
Municipal bonds, तो अभी एनएससी इंडाइसेस लिमिटेड जो कि एनएससी का एक, अ, एनएससी का, अ, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का एक आर्म है, उसने इंट्रोड्यूस किया है कंट्री का फर्स्ट म्यूनिसिपल बॉन्ड इंडेक्स। तो Nifty India municipal bond index, Nifty हमें पता है एनएससी का ये, अ, फ्लैगशिप है। इसका रोल क्या है ये इस इंडेक्स को जारी करने का, इससे जितने भी म्यूनिसिपल बॉन्ड्स हैं उनका परफॉर्मेंस कैसा है उसको ट्रैक किया जा सके, और इनका ग्रेडिंग कैसा है, मतलब वो इन्वेस्टमेंट ग्रेड के हैं या नहीं, या, अ, हाई क्वालिटी क्रेडिट है या नहीं, क्रेडिट बॉन्ड्स हैं या नहीं, इसे ट्रैक करने के लिए ये इंडेक्स लाया गया है। ठीक है, फिर, अ, ये इंडेक्स है तो ये इसमें अभी प्रेजेंटली 28 म्यूनिसिपल बॉन्ड्स है जो कि 10 इशूअर ने इशू किया है और सबकी क्रेडिट रेटिंग है वो डबल ए कैटेगरी की है, दैट इज इन्वेस्टमेंट, अ, कैटेगरी। तो हम, अ, क्रेडिट रेटिंग के बारे में जानते हैं कि जो, अ, डबल ए और ट्रिपल ए होता है वो हाई क्रेडिट क्वालिटी वाली रेटिंग होती है, और फिर बाकी double B, A double, uh, triple B और डबल बी ये, अ, मीडियम क्वालिटी क्रेडिट होती है। तो ये जो हमारे म्यूनिसिपल बॉन्ड्स हैं ये डबल ए कैटेगरी के हैं, ये इन्वेस्टमेंट, अ, ग्रेड रेटिंग कहलाती है। ठीक है, जो इंडेक्स है वो इंडेक्स के कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं जो ये 28 म्यूनिसिपल बॉन्ड्स, इनको असाइन किया गया है उनके आउटस्टैंडिंग अमाउंट के वेट के अकॉर्डिंग। तो आउटस्टैंडिंग अमाउंट मतलब कितना इन म्यूनिसिपल्स के अंडर कितना उनका डेट, कितना उन लोगों ने लोन रखा है, अ, ले रखा है, उसके अकॉर्डिंग ये वेट असाइन किया गया है। ठीक है, बेस फॉर इंडेक्स ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन देख लेते हैं डेट, डेट है जनवरी फर्स्ट से 2021 का और बेस, बेस वैल्यू, अ, बेस वैल्यू है 1000। रिव्यू किया जाएगा क्वार्टरली, इतना इससे रिलेटेड न्यूज था। अब म्यूनिसिपल बॉन्ड्स क्या होते हैं, तो लोकल गवर्नमेंट बॉडीज ये म्यूनिसिपल बॉन्ड इशू करती है अपने डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस करने के लिए, और ये किसी भी तरह का गवर्नमेंट गारंटी कैरी नहीं करती है, जैसा हम G-Secs में देखते हैं कि डिफ़ॉल्ट पे भी आपको, आपको डिफ़ॉल्ट की प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि आपको पता है कि आपको इंटरेस्ट मिलेगा, तो ऐसी कोई गारंटी नहीं रहती है।
इसमें पेमेंट स्ट्रक्चर क्या होता है? एक एस्क्रो अकाउंट होता है। एस्क्रो अकाउंट का मतलब है कि एक बायर है, एक सेलर है और इंटरमीडिएटली एक इंटरमीडिएट स्टेज पे एक, अ, इंडिपेंडेंट एजेंट है।
तो देखो यार, एस्क्रो अकाउंट हमेशा दो पार्टीज़ के बीच में जो पेमेंट होता है उसको ट्रांसपेरेंट रखने के लिए हम एस्क्रो अकाउंट जो वो लाते हैं पिक्चर में। इनफैक्ट आपने डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट में भी सुना होगा एस्क्रो अकाउंट होता है, वो सब ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करने के लिए होता है। तो यहाँ पे आप ये फिगर देख सकते हो, ये वाला फिगर, ठीक है। तो इसमें आप क्लियरली देख पा रहे होगे कि ये सेंटर में म्यूनसिपल म्यूनसिपैलिटी है हमारी, जो कि कोई उसे लेट्स से कोई इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट बनाना है, लेट्स से ये वाला जो है वो ये प्रोजेक्ट है, उसे कोई पार्क का ब्यूटिफिकेशन करना है या कोई इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करना है, तो उसके लिए वो बॉन्ड्स इशू करती है। बॉन्ड्स इशू करने के बाद उस बॉन्ड को कोई इन्वेस्टर जो है वो खरीदता है, राइट। तो उसे म्यूनसिपैलिटी को कुछ बॉन्ड प्रोसीड मिलते हैं उस बॉन्ड को बेचने के बाद। अब ये जो बॉन्ड प्रोसीड है ये इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में म्यूनसिपैलिटी लगा देती है। जैसे जैसे ये इंफ्रास्ट्रक्चर कंप्लीट होता है उससे म्यूनसिपैलिटी को पैसा आने लगता है। अब पैसा अपफ्रंट एक साथ तो आएगा नहीं, वो धीरे धीरे करके आएगा। तो बॉन्ड का आपको पता है एक फिक्स मैच्योरिटी होता है कि एक स्पेसिफिक पॉइंट के बाद ही वो चीज़ मैच्योर होगी। तो ये चीज़ इंश्योर करने के लिए कि म्यूनसिपैलिटीज़ हैं डिफ़ॉल्ट ना करें और उनके पास पैसा हो एट द पॉइंट जब मैच्योरिटी आई तो वो उस लोन को दे पाए, तो उसके लिए एक एस्क्रो अकाउंट बनाया गया। तो अब धीरे धीरे जैसे जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर से जो रेवेन्यू आ रहा है उसका कुछ कुछ प्रोसीड जो है ये एस्क्रो अकाउंट में डालते रहते हैं। बाकी इनको अपने रोज़मर्रा का जो एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क है उसके लिए भी पैसा चाहिए, तो इसलिए थोड़ा थोड़ा अमाउंट डालते रहते हैं इसमें। तो so that by the time जब ये बॉन्ड जो ये मैच्योर हो जाए तो इनके एस्क्रो अकाउंट में इतना पैसा हो कि उस डेट को ये सर्विस कर सकते हैं। डेट का सर्विसिंग मतलब ही कि अपने डेट को रिपे कर पाएँ, राइट। तो इस तरीके से ये एस्क्रो अकाउंट वर्क करेगा, ठीक है। तो म्यूनसिपल बॉन्ड मार्केट इंडिया के अंदर रेगुलेट किया जाता है बाय द सेबी। आपको पता है जितने भी सिक्योरिटी सिक्योरिटी और जो इन्वेस्टमेंट रिलेटेड जो भी हमारा मार्केट है वो सेबी ही रेगुलेट करता है। तो याद रखना म्यूनसिपल बॉन्ड जो है मार्केट ये सेबी के अंडर ही आएगा, राइट। तो इंडिया और म्यूनसिपल बॉन्ड जो मार्केट है has seen resurgence of issuance after SEBI's issue and listing of municipal debt security regulation came into effect in 2015, right। तो तब से ही म्यूनसिपल बॉन्ड जो है मार्केट के अंदर आते हुए दिख रहे हैं हम लोगों को, और इससे एक फाइनेंशियल इंसेंटिव मिलता है जो हमें पता होना चाहिए। So government of India has also provided incentive in form of lump sum grant in aid for municipal bond issuance. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो एक ग्रांट इन एड प्रोवाइड करती है ऐसे ही म्यूनसिपैलिटी को जो कि मार्केट से या मार्केट बॉन्ड्स इशू करके पैसा उठा रहे हैं, राइट।
तो लार्जली ये जो म्यूनसिपल बॉन्ड्स है ये इन्वेस्टमेंट ग्रेड है। 59% जो म्यूनसिपल बॉन्ड्स है ये इन्होंने रिसीव किया investment grade rating from the credit rating agencies, तो ये पता होना चाहिए। नेक्स्ट पूल्ड फाइनेंसिंग रहता है। तो there have been debate regarding the use of pooled financing to to encourage the use of municipal bond. तो हम ही थो, थोड़ी देर पहले हम लोगों ने सिक्योरिटाइजेशन वाला जो पॉइंट पढ़ा वही सेम चीज़ है। यहाँ पे हम लोग पूल कर दें जितने भी म्यूनसिपल बॉन्ड्स है ताकि उनकी फंडिंग या उनके अंदर जो इन्वेस्टमेंट है वो बढ़ जाए, राइट। तो पूल फाइनेंसिंग यही सेम टर्म है, आई डोंट थिंक इसमें यहाँ पे वापस एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है आप लोगों को, ठीक है। तो यही सेम चीज़ हम लोगों ने पहले पढ़ी थी। तो इतना ही है अबाउट द म्यूनसिपैलिटी बॉन्ड। किसी को कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो पूछ सकते हो।